तो welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। जब आंखें खुली होगी, जब आप उठे होंगे तो मार्केट यहाँ पर सात परसेंट तक इंक्रीज़ हो चुका होगा। जब आप पहली बार पोर्टफोलियो देखेंगे तो उसमें दस परसेंट तक आपका जो है Shiba Inu सहित दूसरे कॉइन यहाँ पर पंप हो चुके होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बिटकॉइन को देखें तो सेवेंटी वन थाउजेंड डॉलर के करीब पहुँच गया है और सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर का लेवल टच करके मार्केट नीचे की तरफ आने लगा है। यहाँ पर रातम रात खेल हो गया है, अच्छा खासा इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। एक तरीके से व्हील्स यहाँ पर पूरी तरीके से टूट पड़ी है और बड़ी खरीदारी यहाँ पर हुई है। इसके पीछे रीज़न भी हम तलाशेंगे कि मार्केट क्या संकेत दे रहा है और क्या हम ये माने कि बिटकॉइन अब एक लाख डॉलर की दिशा में आगे बढ़ेगा और जो गिरावट और जो बड़ा खेल चल रहा था बड़े प्लेयर्स के द्वारा वो अब थम सा गया है और मार्केट Bull Run की शुरुआत यहाँ से कर रहा है। और क्या हम ये माने कि अब मार्केट तेज ही बढ़ेगा और Bull Run की यहाँ से शुरुआत हो चुकी है, जिससे कि हम btc को एक लाख डॉलर के बाद डेढ़ लाख डॉलर, दो लाख डॉलर और तीन लाख डॉलर तक भी होते हुए देखेंगे। तो ऐसे में हम Shiba Inu से क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं? क्या Shiba Inu एक लाख परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर दे देगा? एक दो तीन चार जीरो यहाँ पर किल हो जाएगी, शिबा एक सेंट के लेवल, दो सेंट के लेवल को टच कर देगा। काफ़ी संभावनाएं यहाँ पर बन रही है। काफ़ी आपके मन में भी सवाल चल रहे होंगे कि आगे क्या। इस वीडियो में एक डायरेक्शन जरूर मिलेगा, तो एंड तक वीडियो वॉच करना। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट। और शिबा के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है, Bull Run को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट्स में ज़रूर अपनी टिप्पणी लिखना, ठीक है। देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर समझने की बात है कि ये वही btc है जो अचानक से कल अड़तालीस घंटे वाले लेवल पर डाउन चल रहा था, उससे एक दिन पहले पंप हुआ था, उससे एक दिन पहले डाउन हुआ था, फिर पंप हुआ था। यहाँ पर Shiba Inu को भी लेकर देखें तो बिटकॉइन के पीछे पीछे Shiba Inu है, उसी लेवल पर यहाँ पर चल रही है। अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि एक दिन के पंप के साथ हम ये एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते कि मार्केट यहाँ से बड़े पंप के साथ एक लाख डॉलर जाएगा। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जब तक सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का लेवल btc पार नहीं कर देता तब तक शायद कुछ इसमें देखने को गुंजाइश नहीं मिलती है। ये लेवल तो पहले भी इसने टच कर चुका है और वहाँ से मार्केट नीचे आया है। अगर हम देखें तो पिछले काफ़ी समय से, अब ये दो महीने का रेशो तो नहीं दिखेगा, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं दो तीन बार इस लेवल को टच किया और यहीं से नीचे गिरा है। तो ये लेवल बहुत महत्वपूर्ण btc के लिए हो जाता है। इस लेवल से क्या मूवमेंट होती है वो देखना ज़रूरी है और Shiba Inu की मूवमेंट भी यहाँ पर वैसी ही होने हैं। लेकिन यहाँ पर एक बड़ा सवाल यही है कि btc आज नहीं तो कल बढ़ेगा और एक अच्छे Bull Run की शुरुआत यहाँ पर हो जाएगी, ये फाइनल है। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो जो btc ETF के माध्यम से बिटकॉइन में लंबा पैसा और लॉन्ग टर्म के दीर्घकालीन इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आ रहा है btc में।
अब आप सोच सकते हैं कि BTC में ETF का पैसा आना बहुत बड़ी बात है। हालांकि BTC ETF का जो पैसा है ना, वो थोड़ा यार एक तरीके से रिस्की भी होता है। ये जो लोग हैं ना, ये स्टॉक से निकले हुए लोग हैं, शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट के लोग हैं जो ETF में पैसा लगा रहे हैं, BTC में पैसा लगा रहे हैं वाया ETF। तो ये लोग क्या है, कम प्रॉफिट के साथ चलते हैं और शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी के साथ चलते हैं। जैसे ही मार्केट में कुछ नेगेटिव खबरें आती है, मार्केट से पैसा निकालना चालू कर देते हैं, फिर लगाना चालू कर देते हैं। अगर आप ये खेल देखोगे तो ये जो खेल हुआ रातम रात हुआ है BTC का। अगर आप देखोगे मार्केट इस लेवल पर रात की, आप देखो रात के आठ बजे तक कुछ भी मूवमेंट नहीं थी कल रात के आठ बजे तक, और रात के आठ बजे से अचानक से नौ बजे से जो मूवमेंट आने लगी तो यहाँ तक रही रात के डेढ़ बजे तक। उसके बाद मार्केट डाउन गया और फिर लगभग ढाई पौने तीन बजे से फिर मार्केट पंप हुआ और चार बजे बाद तो तहलका मच गया इस मार्केट में और अचानक से इंक्रीजमेंट हुआ। अब ये आप समझने वाली, गौर करने वाली बात यह है कि पूरा खेल रातम रात हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि हम तो सो रहे होते, दूसरी कंट्री वाले जाग रहे होते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही सुबह के चार बजे इंडिया, खासकर एशियन कंट्रीज़ में उजाला हुआ, सुबह निकली और वहाँ पर तेज़ी से ख़रीदारी हुई, तो ये कैंडल आप देख लो कितनी ख़तरनाक बनी है, यहाँ पर कितनी ख़तरनाक ऊपर गई है। तो ये खेल रातम रात हो रहा है। अब कहने वाली बात ये है कि यहाँ पर BTC का लेवल जब तक 75,000 ऊपर नहीं होगा तब तक कोई ख़ास मूवमेंट नहीं है। वैसे भी BTC को लेकर, Shiba Inu को लेकर यहाँ पर एक न्यूज आई है जिसमें टू ट्रिलियन Shiba Inu अभी 24 घंटे में एक लेवल पर है, जिसको यार यहाँ पर बहुत क्रूशल माना जा रहा है। यानी कि अगर आप देखोगे तो सात परसेंट शिबा भी बढ़ा, लेकिन शिबा पच्चीस के लेवल पर आने के बाद और यहाँ पर छब्बीस के लेवल पर आने के बाद टूटा है और फिर इस लेवल पर यहाँ पर घूम गया है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो Shiba Inu को लेकर इस लेवल पर अच्छे खासी खरीदारी हुई है। कहाँ पर? छब्बीस के लेवल पर चार जीरो के साथ, तीस के लेवल पर, अट्ठाईस के लेवल पर, ऊपर से देखें तो लगभग छत्तीस और पैंतीस के लेवल पर। और इसके अलावा अगर हम ओवरऑल दो हज़ार बाईस का ग्राफ देखें तो यहाँ पर भी लंबी मात्रा में खरीदारी हुई है, उनतीस और तीस के फेर में, अट्ठाईस के फेर में। तो ये लोग वही लोग हैं जहाँ पर इनके पास जैसे इनका लॉस रिकवर हुआ ये बेचने की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि इनको अभी भी भरोसा नहीं है कि Shiba Inu बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। किसी का भी अगर सोचिए इतना लंबा टाइम तक लॉस है और अचानक से रिकवरी दिखती है तो सबसे पहले तो रिकवरी करने की कोशिश करेगा। वो देखेगा कि चलो बाद में देखेंगे, फिर से ख़रीद लेंगे, अभी बेच देते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं इंडिया में, इंडिया के अलावा दूसरी कंट्रीज़ में भी थर्टी परसेंट टैक्स लग रहा है।
ठीक है, सेल पर, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो वो लोग ये स्ट्रेटजी अपना रहे हैं और इसीलिए इस आर्टिकल में कहा गया है कि मार्केट अभी एक रेंज पर फंसा हुआ है और यहाँ पर हालांकि व्हील्स दम भर रही है और पुराने ट्रेडर यहाँ पर इसको ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन 50 EA में यहाँ पर यही बता रहा है कि ब्रेक यहाँ पर ब्रेक थ्रो आ सकता है, बट नए जब तक यूज़र यहाँ पर नहीं आएंगे, क्योंकि पुराने यूज़र का काम नहीं है, जब तक नए यूज़र Shiba Inu में एंट्री नहीं लेंगे तब तक Shiba Inu यहाँ से ऊपर की तरफ नहीं जाएगा। हालांकि ये सब चीज़ें एक झटके में टूट सकती है और एक ही लेवल पर ये सब टूट जाएगी जैसे ही बिटकॉइन पिचहत्तर हज़ार डॉलर को पार करता है। अब यहाँ पर हम एक ऐसी दहलीज पर खड़े हैं जहाँ पर हम बुल रन की शुरुआत भी मान भी सकते हैं और बुल रन की शुरुआत नहीं भी मान सकते हैं। हालांकि दो महीने का लंबा लॉन्ग टर्म टाइम दिया है जहाँ पर बुल रन के एक्सपेक्टेशन बनेंगे, वो एक लंबा टाइम है जहाँ पर अक्टूबर, सितंबर और एक जुलाई महीना आ जाएगा और वहाँ से हम शुरुआत देख सकते हैं। हालांकि यहाँ पर अगर आप गौर करोगे तो रात की पाँच बजे से ही मार्केट सस्टेन करने लग गया है। जैसे इंडिया में उजाला हुआ मार्केट सस्टेन करने लग चुका है और अभी दोपहर की बारह बज रहे हैं, सवा बारह, उसके बावजूद भी मार्केट ने कुछ भी मूवमेंट नहीं दी है। तो ये स्थिति यहाँ पर क्लियर हो रही है। सवाल यह है कि व्हील्स आखिर एंट्रियाँ क्यों ले रही है। व्हील्स की एंट्रियाँ यहाँ पर शॉर्ट टर्म की हो सकती है और ख़ासकर BTC ETF का पैसा यहाँ पर फंसा है। हाल ही में कल की न्यूज़ भी अगर आपने देखी होगी तो ईरान में, ईरान के जो राष्ट्रपति है, है ना, उनका भी कल वो जो हेलीकॉप्टर था वो क्रैश हो गया है, तो वो भी एक टर्निंग पॉइंट यहाँ पर बना है। हालांकि उसका मैं लॉजिक ले रहा हूँ, उसका कुछ यहाँ पर लेना देना है या नहीं, क्योंकि उसका भी यार कुछ ना कुछ फ़र्क ज़रूर पड़ा है, क्योंकि कल देर रात ही लगभग देर रात क्या लगभग आठ या सात बजे ही पुष्टि हुई थी कि हाँ यार उनका कुछ ना कुछ आ, उनका निधन हो गया है। तो क्या उसका कुछ ना कुछ इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ा है, ये तो समय ही बताएगा, उसके बारे में भी मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ। लेकिन ये है कि पूरे मीम टोकन में अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है और पेपे ने सबसे ज़्यादा चौंकाया है। अट्ठारह परसेंट तक पेपे यहाँ पर बढ़ गया है और पेपे में अच्छी खासी यहाँ पर पम जो बाइंग देखने को मिली है। बाकी सभी मीम टोकन लगभग सभी लेवल पर बढ़े हैं। बोंक में भी अट्ठारह परसेंट का पंप देखने को मिला है। देर सवेरे होल्ड इज़ गोल्ड ही सबसे बेटर ऑप्शन है। देर सवेरे मार्केट बढ़ेगा, लेकिन हाँ ये है बीटीसी ने हमें करोड़पति बनने की राह ज़रूर दिखा दी है कि बीटीसी यहाँ से कभी ना कभी लेवल हर लेवल पार करेगा। सत्तर हज़ार डॉलर का भी, पिचहत्तर हज़ार डॉलर का भी, एक लाख डॉलर का भी और ऊपर डेढ़ दो लाख डॉलर का लेवल भी बीटीसी फ्यूचर में पार करेगा। और ये भी दर्शा दिया है कि उसके पीछे पीछे पूरे मीम टोकन सहित Shiba Inu पंप करेगा।
और हम यहाँ पर मिलीनियर बनने की दिशा में आगे जाएंगे। तो भविष्य में हम मिलीनियर ज़रूर बनेंगे, ये मार्केट ने संकेत बड़े दे दिए हैं। करोड़पति बनने की तैयारी कर लो क्योंकि आ रहे हैं शिबा भाई और पूरे मीम टोकन। तो मार्केट में बुल रन की शुरुआत के संकेत भी मिल रहे हैं जिनको अवॉइड करना नुकसानदायक हो सकता है। तो I hope यार वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, डायरेक्शन मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी अपडेट पाने के लिए। नमस्कार।